चार दिन में आप कह रहे हैं कि सड़कें सही हो जाएंगी। ऐसा नहीं लगता कि अब अगर सड़क पे आप पैच वर्क कराते हैं, मेंटेनेंस वर्क कराते हैं, तो चुनाव नजदीक है इसलिए तोहफा के स्वरूप आप दे रहे हैं। महंगाई की बात करूं, बेरोजगारी की बात करूं, इसको लेकर भी तमाम चर्चा हो रही है कि गैस सिलेंडर आपने बांटे, लेकिन लोग कहते हैं कि गैस सिलेंडर भरवाए कैसे जब आपने हजार रुपए उसका रेट कर दिया रिफिलिंग का, तो कि मैं विधायक बना और मैंने ये काम अपने क्षेत्र के लोगों के लिए किया, वो एक काम बताइए। फ़र्रुख़ाबाद में जब इतना ज्यादा आलू होता है तो आज तक ऐसा क्यों नहीं है कि यहाँ पर कोई बड़ा उत्पादन केंद्र खोला जाए, फैक्ट्री खोली जाए? अगर साढ़े तीन सौ से ज्यादा सीटें वो ले जाते हैं तो फिर आप कहाँ नजर आएंगे?
मुझे दिख रहा है बीजेपी के सामने जब कैंडिडेट आप नहीं फील्ड कर पा रहे हो तो हम तुम्हें कंपटीशन किससे माने?
नमस्कार, News World India के खास कार्यक्रम में आपका स्वागत है। uttar pradesh के अपने चुनावी भ्रमण में आज हम आए हुए हैं फ़र्रुख़ाबाद। फ़र्रुख़ाबाद की सदन विधानसभा ये क्षेत्र लगता है। यहाँ पर हम आपकी जो पहचान है एक ऐसे नेता से करवाएंगे, तमाम बातों पर बात करेंगे, समस्याओं पर, समाधान पर बात करेंगे, क्योंकि चुनाव जो है वो सर पर है। लेकिन उससे पहले एक छोटी सी कहानी सुनाना चाहता हूं। नब्बे का दशक uttar pradesh का एक सबसे शक्तिशाली नेता, जिसके लिए उनके विपक्षी भी कहते थे कि वो अगर अपना सियासी सफर जारी रखते तो वो आज प्रदेश के मुखिया भी हो सकते। एक वैवाहिक कार्यक्रम जिनकी उनकी हत्या कर दी जाती है, जिसके बाद उनका बेटा, जिसको उन्होंने एक साल पहले ही इत्तला कर दिया था कि उनको शक है कि कुछ लोग उनकी हत्या करवा सकते हैं, वो बेटा आनन फानन में सेना में जो कि मेजर था और कश्मीर में आतंकवादियों से लोहा ले रहा था, वो सबको छोड़कर वापस आ जाता है। लेकिन दुर्भाग्य से वापस आने के बावजूद दो महीने के बाद उनके पिता की हत्या कर दी जाती है। बेटा अपनी मां के साथ राजनीति का जो अपना सफर था उसको जारी करता है। कई परेशानियां आती हैं, कई समस्याएं आती हैं, लेकिन वो डिग नहीं होता, अडिग रहता है। ऐसे में कई छोटे-छोटे प्रकोष्ठों में अध्यक्ष बनने के बाद सफर शुरू होता है, जो कि सियासी सफर है। तीन बार चुनावी मैदान में आते हैं, दो बार असफलता हाथ लगती है तो एक बार सफलता भी हाथ लगती है। एक बार जो असफलता है वो दरअसल सिर्फ एक सौ सैंतालीस वोटों से सफलता के दरवाजों से हल्का सा पीछे रह जाती है। लेकिन पिछली बार दो हज़ार सत्रह के चुनावों में जो सफलता मिली वो पचास हजार से वोटों से भी ज्यादा से मिली। ऐसे में आज हम जब सदर विधानसभा में मौजूद हैं तो हम आपको मिलवाते हैं और आपकी बातचीत करवाते हैं यहाँ के विधायक मेजर सुनील दत्त द्विवेदी साहब से। आपका बहुत बहुत स्वागत है मेजर साहब News World India के कार्यक्रम में।
Thank you very much.
मेजर साहब, बातचीत शुरू करेंगे, लेकिन सबसे पहले बात शुरू होगी क्योंकि सत्ता की चाबी आपकी जेब में है, आप यहाँ से विधायक हैं और जो राज्य है वहां पर भी आपकी पार्टी की सरकार है। सबसे पहला सवाल मेरा ये रहेगा, जिस बात को लेकर मेजर साहब आपको फख्र होता हो कि मैं विधायक बना और मैंने ये काम अपने क्षेत्र के लोगों के लिए किया, वो एक काम बताइएगा।
आ, ऐसे तो एक काम गिनाना बहुत मुश्किल है, लेकिन अगर आप कहते हैं तो जो हमारी सरकार की मंशा रही है और जिस काम के लिए हमारी सरकार जानी जाती है, कानून और व्यवस्था के लिए, फ़र्रुख़ाबाद में आम व्यापारी आज ये महसूस कर रहा है कि वो मेरे विधायक बनने के बाद और uttar pradesh की सरकार आने के बाद वो आम बहुत सुरक्षित है। अदरवाइज़ यहाँ पर बड़ा असुरक्षा का माहौल था और व्यापारी बहुत ही प्रताड़ित रहता था। तो मैं समझता हूँ कि अगर आप एक सिंगल आउट करें कि क्या हो सकता है, because जो सबसे बड़ी चीज़ होती है अमन चैन होता है किसी भी शहर का, किसी भी जगह का। और अगर उन्मुक्त वातावरण में कोई बिजनेसमैन या कोई आम जनता अपना काम कर रही है तो ये गवर्नमेंट की तो उपलब्धि है ही, लेकिन इसको यहाँ पर लोग मेरी भी उपलब्धि गिनते हैं।
तो आपका कहना है कि जो सबसे प्रमुख चीज़ है जो आपने यहाँ पर सुधार किया है मूलचूल, वो है सुरक्षा को लेकर। विधायक जी, एक बात आपसे जानना चाह रहा था, जब हमने बातचीत की आपके बारे में, जब रिसर्च किया तो पता लगा आप मेजर से थे, आप मेजर हुआ करते थे सेना में। आपको नहीं लगता कि सेना की नौकरी बड़ी डिसिप्लिन्ड, बड़ी सीधी सटीक, सब पता है गोल क्या है मेरा, मुझको क्या करना है, देश सेवा करनी है, सब कुछ पता है, लेकिन वही राजनीति, ये तो बिल्कुल डगर वो है, बड़ी कठिन डगर है पनघट की, वो वाला मामला है। यहाँ तो घूम फिर के तमाम सियासी जो पेचीदे काम है वो सब करने पड़ते हैं, तमाम दिमाग लगाना पड़ता है, तमाम चीजें हैं। कैसे ये जो आपने स्विच किया, ये कितना समय लगा और कैसे आप इन चीजों को समझ सके?
ये स्विच कोई बाय चॉइस नहीं था, it was out of compulsion. ऐसी परिस्थितियाँ क्रिएट हुई, जैसे आपने भी कहा कि द्विवेदी जी नहीं रहे, उसके आसपास मैं छोड़ के आया, उसके मेरी मदर यहाँ से मिनिस्टर बनी, उनके भी उनकी डेथ हो जाने के बाद मैं पार्टी ऑर्गेनाइजेशन से, पार्टी ने मुझे टिकट दी, फिर मैं लड़ा, फिर दूसरा चुनाव में बहुत कम वोटों से हारा, फिर तीसरा लड़ा, मैं जीता। तो ये तो सच है कि राजनीति की राहें बहुत रपटीली होती हैं, लेकिन आर्मी की ट्रेनिंग ऐसी होती है जो हर चीज़ के लिए आपको तैयार कर देती है। लेकिन वहाँ ये भी सिखाया जाता है कि आदमी को अपनी वैल्यू से समझौता नहीं करना चाहिए। तो जो नैतिकता का पाठ, जो राष्ट्रवाद का पाठ हम लोगों को ग्रिल कर दिया जाता है ट्रेनिंग के दौरान, तो मैं समझता हूँ मैं अभी भी सीधाई के रास्ते पर चलता हूँ, सीधी रास्ते पर चलता हूँ और ये मान के चलता हूँ कि हमारी दौड़ पूरे जीवन में घर से लेकर घाट तक की है।
ठीक है विधायक जी, आपने बड़ी खूबसूरती के साथ बताई, लेकिन एक चीज़ है, खुलकर बात करेंगे विधायक जी। एक चीज़ है, आपने कहा कि बड़ा जो रास्ते हैं मेरे, मैं उन पर चलता हूँ, लेकिन रास्तों की अगर आपने बात कर दी है तो हम जब यहाँ पर आए, जब हम फ़र्रुख़ाबाद में जब हमारा घुसना हुआ, तो एक सड़क है यहाँ पर जिसका नाम मुझे बताया गया ठंडी सड़क नाम है उस सड़क का, ठंडी सड़क। जहाँ पर कोरोना से तबीयत में सुधार हुआ, डेंगू का भी प्रकोप रहा, उससे भी तबीयत में सुधार हुआ, लेकिन हमारी गाड़ी की तबीयत दरअसल खराब हो गई क्योंकि सड़क की तबीयत बड़ी खराब थी। ये पता नहीं लग रहा था कि गड, जो गड्ढे हैं वो सड़क पर हैं, सड़क पे गड्ढे हैं। तो ये चीज़ समझ में नहीं आई थोड़ा सा।
नहीं, ये सिर्फ ठंडी सड़क का हाल नहीं है, तीन सड़कें हैं हमारे शहर में। एक ठंडी सड़क है, एक जो मेन फ़र्रुख़ाबाद से फतेहगढ़ मार्ग है वो है, और एक कादरी गेट से लेके पांचाल घाट तक की रोड है। बरसात के बाद ये रोड्स बहुत डैमेज हो गई। दूसरी चीज़ है जो इसको पूरी रिपेयरिंग के लिए बजट आवंटित होना चाहिए, वो बजट आवंटित नहीं हो पाया। इसलिए जो मेंटेनेंस का या ऊपर पैच वर्क का काम हो रहा है, हो, होता है, वो इस पे हो रहा है। तो जो दिक्कतें आपको पेश आई हैं, मैं समझता हूँ अगले तीन चार दिन बाद ये दिक्कतें दूर हो जाएंगी और ऐसा कुछ पेश नहीं आएगा।
तीन चार दिन में आप कह रहे हैं कि सड़कें सही हो जाएंगी?
सड़कें पूरी तरह से नहीं हो जाएंगी, लेकिन उसका पैच वर्क हो जाएगा, उसकी मरम्मत हो जाएगी, जो हिचकोले लगते हैं, जो धक्के लगते हैं, वो अभी ख़त्म हो जाएंगे। इसके अलावा गवर्नमेंट ने इससे हम लोगों ने प्रपोजल दिया हुआ बजट आवंटित करने के लिए, वो आ जाता है तो पूरी की पूरी सड़क बन जाएगी नई तरीके।
जी, ऐसा नहीं लगता कि अब अगर सड़क में आप पैच वर्क कराते हैं, मेंटेनेंस वर्क कराते हैं, तो चुनाव नज़दीक है इसलिए तोहफा के स्वरूप आप दे रहे हैं?
नहीं नहीं, ऐसा नहीं, इससे चुनावी चुनावी कोई मसला नहीं है, ये जनता के हित की बात है और हम लोग बड़ा सीरियस हैं इस संबंध में। इसीलिए हम लोगों ने जैसे ही बरसात खत्म हुई तुरंत ही इसका प्रपोजल दिया। हमारे यहाँ नेकपुर में तुरंत ही पैच वर्क चालू हो गया, कादरीगंज वाली रोड पे हो गया। ठंडी सड़क पे क्यों? क्योंकि ऐसे तीन पैचेज हैं पंद्रह पंद्रह मीटर के, जिन पे मुझे लगता है कि सीसी रोड का निर्माण होना चाहिए, तो वो बजट अभी नहीं आ पाया, इसलिए उस पर हम लोग पैच वर्क करा रहे हैं।
ठीक है, क्योंकि चुनाव है और चुनाव में स्थानीय स्तर से उठकर राज्य स्तर पर भी पहुंचा जाता है, तो राज्य स्तर के जो मुद्दे हैं वो आपको काफी प्रभावित कर सकते हैं। जैसे महंगाई की बात करूं, बेरोजगारी की बात करूं, इसको लेकर भी तमाम चर्चा हो रही है, इस पर आप क्या सोचते हैं? क्योंकि देखिए योगी जी हैं और केंद्र में बैठे मोदी जी हैं, इन लोगों के सहारे टेम्पो बहुत मिलता है, मोमेंटम बहुत मिल जाता है, लेकिन महंगाई, बेरोजगारी जिस पर राज्य स्तर पर बातें हो रही हैं, उसको लेकर आपको नहीं लगता कि नुकसान हो सकता है?
नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। जो बेरोज़गारी की जहाँ तक बात है तो मैं समझता हूँ यूपी में हमारे मुख्यमंत्री ने लगभग साढ़े चार लाख नौकरियाँ दी हैं, जिसमें गवर्नमेंट में भी है और प्राइवेट सेक्टर्स में भी है। दूसरी चीज़ जो जो प्रपोजल्स अभी पेंडिंग हैं, जैसे डिफेंस कॉरिडोर बनने जा बनने जा रहा है, उसमें बहुत सारे लोगों को जॉब मिलने जा रहा है। तो जहाँ तक बेरोज़गारी का सवाल है, हम पूरा इसका एहतियात बरत रहे हैं, पूरी कोशिश कर रहे हैं, पूरी प्रयास कर रहे हैं कि इससे इससे युवाओं को रोज़गार मिले। उसके अलावा जो इस तरह की योजनाएं हैं, जैसे सेल्फ रिलायंस वाली योजनाएं हैं, जिसमें अगर आप जॉब नहीं मिल सकता तो कम से कम अपने पैरों पर खड़े होकर आप कोई धंधा पानी रोज़गार चालू कर सकते हैं। ऐसे बहुत सारी कल्याणकारी योजनाएं केंद्र सरकार ने चलाई हैं और जिसको हम uttar pradesh सरकार फॉलो कर रही है। तो अगर आप ये कहना चाहते हैं, महंगाई का मुद्दा एक अलग मुद्दा है, हम कंट्रोल करने का हम लोग प्रयास कर रहे हैं, लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी हैं तो जो इंटरनेशनली कंट्रोल होती हैं, तो वो आप कह सकते हैं कि हमारी सरकार उसको कंट्रोल करने का प्रयास कर रही है और बहुत जल्दी जहाँ तक बेरोज़गारी का सवाल है, जहाँ तक महंगाई का सवाल है, उसमें हम सफलता प्राप्त कर रहे हैं और बहुत ही जल्दी कर लेंगे। इसके अलावा बहुत सारी कल्याणकारी योजनाएं गवर्नमेंट ने हमारी चलाई हुई जो आप जानते होंगे, उज्ज्वला गैस कनेक्शन की योजना है, ओ डी एफ्स हो गया, जैसे हमारा डिस्ट्रिक्ट पूरा ओ डी एफ हो गया है। ऐसे बहुत सारे वेलफेयर मेजर्स हम लोगों ने लिए हैं जिससे हम समझते हैं कि पब्लिक इनको आइडेंटिफाई करती है। जब मैं जाता हूँ क्षेत्र में तो आदमी खुद निकल के कहता है कि भाई हमने कभी सोचा नहीं था कि हमारे सिर पे छत होगी। कभी किसी ने लेडी, आज ही मैं गया था, लेडीज़ कह रही थी कि सर हमने कभी सोचा नहीं था कि हमारे घर में टॉयलेट होगा, शौचालय होगा, हम लोग तो खुले में जाते थे। तो ये जो चीज़ें हैं, ये हमने इसे मुद्दा नहीं बनाया, हमने इसको बीजेपी जो है वो राजनीति को आ, सेवा का माध्यम मान के चलती है, उसको ये साधन मानती है समाज सेवा का, राष्ट्र सेवा का।
ठीक है। मेजर साहब, आपकी एक ऐसी बात भी मैं रखूंगा सामने जो प्रशंसा के काबिल है और ऐसी बातें होनी भी चाहिए। लेकिन उससे पहले जैसे भी आपने उज्ज्वला योजना का नाम ले दिया, ठीक है, आपने गैस सिलेंडरों की बात की, गैस सिलेंडर आपने बांटे, लेकिन लोग कहते हैं कि गैस सिलेंडर भरवाए कैसे जब आपने हज़ार रुपये उसका रेट कर दिया रिफिलिंग का? तो
नहीं, लोग भरवा रहे हैं, गैस सिलेंडर भर भरवाए जा रहे हैं। और मैं मैंने तो कभी ऐसा सुना नहीं कि भाई किसी ने किसी कोई ऑब्जेक्शन किया हो। गैस सिलेंडर्स मिल रहे हैं, यही इसके लिए वो बहुत धन्यवाद देते हैं गवर्नमेंट को कि भाई हमको, हमने कभी सोचा नहीं था, हम लोग तो चूल्हे में उससे फूँक फूकनी से फूँका करते थे, आज हमको सिलेंडर्स मिल रहे हैं। जो मैं समझता हूँ कि जो अपोनेंट्स हैं वो इस तरह की बात कर रहे हैं, लेकिन आम पब्लिक में ऐसी बात नहीं है।
ठीक है। और मेजर साहब, एक और चीज़ है जो काफ़ी लोगों ने भी मुझे बताई, मैंने सुनी भी, कि जो बाकी नेता होते हैं, बड़े नेता होते हैं, विधायक की बात नहीं कर रहा हूँ, सांसद की बात नहीं कर रहा हूँ, बाकी जो बड़े नेता हैं, हम अमूमन हर जगह देखते हैं, बढ़िया कलफ लगाकर, बढ़िया कुर्ता पहनकर, बड़ी-बड़ी गाड़ियों में सायरन बजाते हुए जाना, अपना एक रुतबा दिखाना। आपके बारे में सुना है कि आप साइकिल से निकल पड़ते हैं, आपके बारे में सुन रहा हूँ कि आप चार साइकिल दो लड़के लेकर राहत के पैकेट बांट रहे हैं। ये चीज़ आप में कहाँ से डिफरेंस आता है?
नहीं, ये तो नॉर्मल एक आम आदमी का जीवन है। हम आज पॉलिटिक्स में, इसका मतलब ये नहीं कि हम बहुत लैविशली अपनी ज़िंदगी को जिएं। और वो ज़माने अब लद गए जब लोग बड़ी-बड़ी लंबी-लंबी गाड़ियाँ लेके, बड़ी-बड़ी लंबी-लंबी राइफलें लेके चला करते थे। यहाँ भी फ़र्रुख़ाबाद में भी जब मैं आया तो मैंने देखा था बहुत सारा शौक था लोगों को, ऑल ओवर यूपी में देखता था कि बहुत हथियार लेके चलना एक बड़ा शोहरत वाली बात होती थी। तो आर्मी में रहने के दौरान मुझे कोई हथियारों का ऐसा क्रेज़ इसलिए नहीं है कि संभवतः ऐसा शायद ही कोई हथियार रहा हो जो मैंने आर्मी में चलाया ना हो, right from pistol, carbine, LMG, HMG, UMG और रॉकेट लॉन्चर, तोपें, टैंकें। तो ऐसा मुझे कोई उसके बारे में बहुत वो नहीं है कि मैं हथियार लेके चलूँगा तो बड़ा सुरक्षित रहूँगा या मेरा कोई स्टेटस इससे बढ़ जाएगा। तो नंबर एक तो इसलिए मैं नहीं चलता हूँ। दूसरी चीज़, मैं लाइफ को बहुत सिंपल, जैसे मैंने बताया ना, घर से घाट घाट तक की दौड़ है, सिंपल मानता हूँ। इसमें कोई भी मैं टेंट्रम नहीं यूज़ करता। और आपने सही कहा कि मैं सुबह एक मॉर्निंग चौपाल हमारा कार्यक्रम चलता है, जिसमें मैं साइकिल से जाता हूँ और जहाँ कोई लोग मिल जाते हैं उनसे उनकी प्रॉब्लम्स पूछता हूँ, उनसे बातचीत करता हूँ। वैसे भी ये हमारे यहाँ शहर बड़ा कंजस्टेड है और इसमें अगर हम अपनी फोर व्हीलर गाड़ी निक, लेके निकलें तो बहुत सारे लोगों को दिक्कतें होती हैं, जाम लग जाता है।
इसके समाधान पर भी बात करेंगे, ट्रैफिक की काफ़ी समस्या है।
एक सेकंड, एक सेकंड। तो इस इसी के लिए मैं जो नॉर्मल ई रिक्शा होता है उससे भी जाता हूँ, जो साइकिल रिक्शा होता है उससे भी जाता हूँ, मोटरसाइकिलों से निकलता हूँ, जनरली पैदल भी चलता हूँ। तो मैं समझता हूँ एक आदमी को आम आदमी की ज़िंदगी जीनी चाहिए।
ठीक है विधायक जी, तीन बार आप चुनावी मैदान में रहे, ठीक कह रहा हूँ, तीन बार आप चुनावी मैदान में रहे, पहली बार असफलता हाथ लगी, दूसरी बार काफी करीबी मामला रहा, तीसरी बार एक बड़ा लंबा गैप दिया। आपको लग रहा है कि आप कुछ चीजें थीं जो पहले गलत हो रही थी चुनाव के दरमियान, फिर उसके बाद उसमें सुधार होता चला गया, वो क्या चीज अगर आप बताना चाहेंगे तो?
नहीं, चीज़ें थी उनमें सुधार होता चला गया। दूसरा ओवरऑल गवर्नमेंट का इकबाल बढ़ता चला गया। मोदी जी की जो योजनाएं थी उसको पब्लिक ने समझा और जो भी हमारे केंद्र सरकार की योजना है, अब प्रदेश सरकार की योजना है, तो निश्चित रूप से गवर्नमेंट का ग्राफ बढ़ा और गवर्नमेंट का ग्राफ बढ़ा, उससे हमारी पार्टी को भरपूर समर्थन प्राप्त हुआ। दूसरी चीज़, जहाँ तक मेरे व्यक्तिगत बात आप करें तो जो एक सौ सैंतालीस वोट से हारा था तो मुझे लगा कि थोड़ा और मेहनत और परिश्रम की आवश्यकता है, इसलिए मैंने यहाँ जनसंपर्क तेज़ किया और लोगों के काम कराना ज़्यादा प्रारंभ किए, तो उससे उनका विश्वास मुझे अर्जित हुआ। इधर हमारी पार्टी का अपना ग्राफ था, उस नाते इतना बड़ा मार्जिन आया।
आप एक तरफ जब चुनाव में आप आए, राजनीति में आए, राजनीति का जब आपका सफर शुरू हुआ, इससे पहले आप आतंकवादियों से लड़ रहे थे, आप जो देश के दुश्मन थे उनसे लड़ रहे थे, तो वो जंग, वो लड़ाई, वो आपको क्या चीज सिखा कर गई जो आप आज सियासी चाल जो है, सियासी जो रणनीतियां होती हैं, जो राजनीति में बनानी पड़ती है, उसमें आपको मददगार साबित होती है?
देखिए, वो भी एक स्ट्रगल है, संघर्ष है और उसमें एक स्पिरिट रहती है कि कभी हार ना मानने वाली बात। दूसरी चीज़, लीडरशिप में सबसे बड़ी बात होती है इनिशिएटिव कौन लेता है, पहल कौन करता है। तो इसलिए अगर आप देखिए, वहाँ पर हमारी भूमिका दूसरी है, वो एक देश सेवा का माध्यम है, वहाँ पर हमारी भूमिका अलग है, यहाँ वही समाज सेवा के रूप में आ जाता है। तो यहाँ पे उसकी जो, जो टूल्स हैं वो अलग हो जाते हैं। तो इसीलिए जब यहाँ पर हम काम करते हैं तो हम ये मान के काम करते हैं कि हम आम पब्लिक की समस्याओं को दूर करने के लिए काम कर रहे हैं। तो
जनता भी ये समझती है कि देखिए, शिक्षा के अगर संदर्भ में बात करूं तो हर साल या छह महीने में जो परीक्षाएं हैं वो सामने आ जाती हैं, लेकिन राजनीति में संभवतः पांच साल में परीक्षा जो है सामने खड़ी होती है। परीक्षा है अब आपकी, परीक्षा के दरमियान दरअसल बात क्या है कि काफी लोग हैं, साढ़े तीन लाख के आसपास वोटर होगा यहाँ पर, साढ़े तीन लाख वोटर आपकी परीक्षा ले रहा है। इस परीक्षा में आप अपने आप को कितना पाते हैं कि मैंने पौने पांच साल में इतना काम करके दे दिया है कि इस परीक्षा को तो मैं पास आसानी से कर लूंगा?
न, मुझे लगता है कि जनता का विश्वास मैंने अर्जित किया है और पूरी ईमानदारी और निष्ठा से सेवा करने का प्रयास किया है और पब्लिक इस चीज़ को समझती भी है, क्योंकि जो रिस्पांस हमको, जो फीडबैक मिलता है जब मैं फील्ड में जाता हूँ या और भी जो फीडबैक्स आते हैं, वो ये आते हैं कि मेजर साहब ने कोरोना काल में काफ़ी लोगों की मदद की और मैंने काफ़ी राशन वगैरह अपने स्तर से भी बंटवाया। दूसरा जो वैक्सीनेशन था और वो सब था, वो सारी व्यवस्था करवाई। इसके अलावा जितना भी गवर्नमेंट की योजनाएं थी जो जिसको इम्प्लीमेंट अच्छी तरीके से कराना चाहिए, तो हमने, मैंने ही नहीं, मेरे सारे जनप्रतिनिधियों ने स्पेशल इंटरेस्ट लेके उनको यहाँ पर इम्प्लीमेंट कराया। जैसे मैं आपको बताऊँ, बड़ा छोटी सी चीज़ है, रेहड़ी पटरी वाले होते हैं तो उनको एक योजना के तहत स्वनिधि योजना के तहत दस दस हज़ार का लोन दिया जाता है। तो ये हम लोगों ने सुनिश्चित किया कि ज़्यादा से ज़्यादा रेहड़ी पटरी वालों को वो मिल सके। और आपको जानकर आश्चर्य हो गया, हमारी विधानसभा में लगभग आठ हज़ार लोगों को ये लोन मिला है। इसी प्रकार से एक एकल निधि योजना है जिसमें दो दो लाख का लोन मिलता है, तो अप्रॉक्सीमेटली दो लाख दो सौ के आसपास वो मिला है। इसी प्रकार से जो शौचालयों वाली मैंने बात कही, उज्ज्वला वाली बात कही, पेंशन विकलांग दिव्यांग पेंशन है, वृद्धावस्था पेंशन है, इसमें हम लोगों ने गांव-गांव जाके आइडेंटिफाई करके चिन्हित करके लोगों को ये सहूलियत पहुंचाई कि उनको पेंशन बन सके और मिल सके। तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं जो करने का प्रयास किया है।
मैं आपसे पूछना चाहूँगा कि अगर मेरे घर में, मान लीजिए मेरे घर में अमरूद का एक पेड़ है, उसमें अमरूद बहुत ज़्यादा होते हैं, तो आर्थिक लाभ के लिए मैं चाहूँगा कि अमरूद का एक दुकान खोली जाए, कुछ किया जाए, अमरूद के साथ व्यापार किया जाए ताकि मुझको आर्थिक लाभ हो। फ़र्रुख़ाबाद में जब इतना ज़्यादा आलू पैदावार होता है, आलू होता है, तो आज तक ऐसा क्यों नहीं है कि यहाँ पर कोई बड़ा उत्पादन केंद्र खोला जाए, फैक्ट्री खोली जाए, जिससे आलू का इस तरीके से इस्तेमाल किया जा सके कि जिससे आर्थिक लाभ फ़र्रुख़ाबाद को काफ़ी ज़्यादा हो। तो इसमें क्यों पिछड़ रहा है?
नहीं, आलू के संबंध में सारी, मैं समझता हूँ पिछले 20-25 साल से ऑलमोस्ट सारे जनप्रतिनिधि ने ट्राई किया है। और इस बार भी जब इन्वेस्टर समिट हुआ था uttar pradesh में, माननीय योगी जी ने ऑर्गेनाइज किया था, वो तो वहाँ भी दो आलू की बड़ी कंपनीज आई थी विदेशी, उनसे भी कांटेक्ट किया गया था कि यहाँ पे आलू का बड़ा प्लांट लगाया जाए। एक तो उनको वायबिलिटी नहीं दिखती यहाँ पर, दूसरी चीज़ है उनका कहना है कि स्टार्च का कोई ऐसा परमुटेशन कॉम्बिनेशन होता है जिसकी वजह से उनको प्रॉफिटेबल यहाँ नहीं लगता लगाना। तो ये दो मेन कारण हैं जिससे हम इसमें पिछड़ जाते हैं और इसीलिए हमें ज़्यादातर आलू जो है अपने कोल्ड स्टोरेज में रखना पड़ता है और बाहर भेजना पड़ता है। ये बेसिक रीज़न है यहाँ पर। और इसी कारण से मुझे लगता है हाथरस या हापुड़ में वो जाके प्लांट लगाए जाके आलू का, जो हम लोग प्रयास कर रहे थे कि यहाँ लग सके।
नहीं, जैसे कि अगर मैं खुलकर बात करूं आपको आलोचना लगेगी, लेकिन लोग कहते हैं कि ये सियासत की खराबी है, आप कह रहे हैं आलू की खराबी है।
ये सियासत ही खराबी क्या है इसमें?
लोग कह रहे हैं कि दरअसल सियासत के चक्कर में कोई नेता ऐसा आया नहीं जिसने यहाँ पर फैक्ट्री नहीं लगवाई, जिसने बाकी चीजें नहीं कर पाई।
नहीं, मैं ये नहीं कह रहा हूँ आलू की खराबी है, लेकिन हर बिजनेसमैन कुछ अपने प्रोडक्ट में कोई टेक्निकल स्पेसिफिकेशंस देखता है, उन मान-, मानकों पर संभवतः ये आलू नहीं उतर पा रहा है, इसीलिए पोटैटो चिप्स हो गया, पोटैटो फ्लोर हो गया, एक बार सुना था शॉ वालेस की कंपनी आ रही है, इससे वोडका बनाने का प्रयास कर रही है, लेकिन वो सारे फिजल आउट हो गए। उसका प्रयास हम लोगों ने भी बहुत किया, गवर्नमेंट से भी उद्यान विभाग से जाके परसू किया, इन्वेस्टर समिट में हम लोग पर्सनली जाके ये मुद्दा उठाया, लेकिन क्या रीज़न है जो प्राइवेट सेक्टर के लोग हैं उनको इसमें प्रॉफिटेबिलिटी नहीं दिखती या उनको वायबिलिटी नहीं दिखती, इस कारण से वो यहाँ नहीं लगाते।
ठीक है, तमाम चीज़ें काम करती हैं जिसमें उनको शायद अपना फ़ायदा ना दिखता हो। एक और चीज़ है, आपने अल्पसंख्यक शब्द का जिक्र किया, उसके लिए बताना चाहूँगा कि हमने जब सदर विधानसभा के क्षेत्रों में जब घूमते हैं तो एक चीज़ बड़ी दिलचस्प है, क्योंकि नोएडा से जब हम बैठकर बातचीत करते हैं तो ये चीज़ पता लगती है कि ठीक है बीजेपी से अगर विधायक हैं तो कहीं ना कहीं एंटी मुस्लिम ज़रूर हो सकते हैं या फिर मुस्लिम जो आपको पसंद ना करते हो। लेकिन यहाँ की दिलचस्प चीज़ ये थी कि आपके पिता का बहुत सम्मान है और आपको भी वोट मिलता है, तो ये चीज़ काफ़ी अलग है। जो सोच है उससे जो ज़मीन की हकीकत है वो काफ़ी अलग है। लेकिन विधायक जी एक और चीज़ है, जब काफ़ी जनता के लोगों से बात की, काफ़ी लोगों से हम जब मिले जुले तो उन्होंने एक चीज़ कही कि विधायक जी से मिलिएगा तो एक सवाल जरूर पूछेगा। स्पेसिफिक तौर पर आपसे नहीं है, वैसे तो अमृतपुर विधानसभा से जुड़ा हुआ है, लेकिन क्योंकि आपके चार विधायक जो हैं एक ही पार्टी से हैं, सांसद भी एक ही पार्टी से हैं, संयुक्त रूप से, देखिए आप समझ गए, तो संयुक्त रूप से जो एक पावर बैंक है आपका पूरा सियासत का, वो पांच लोग मिलकर इतने बड़े पद पर, सेंटर में आप, केंद्र में आप, यहां पर आप, चप्पे चप्पे में आप, इसके बावजूद गंगा एक्सप्रेसवे यहाँ क्यों नहीं?
देखिए उस पर मैं actually I am not the authority to comment, लेकिन जो मेरी जानकारी है वो मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ। गंगा एक्सप्रेस वे का सर्वे यहाँ 2007 में हुआ था जब मायावती जी मुख्यमंत्री थी।
तब एनजीटी ने मना कर दिया था। आप
तो उसमें एक संत गिरी महाराज या ऐसा कुछ नाम था, वो बनारस के थे, वो हाई कोर्ट गए, उन्होंने कहा कि यहाँ पर एक्सप्रेस वे बनने से गंगा जी का बहाव में बदलाव हो सकता है, इस प्रकार की बात उन्होंने कही। क्योंकि एक्चुअली क्या है कि गंगा और राम गंगा के बीच में यहाँ पे जब बाढ़ आती है तो दोनों समुद्र जैसा बन जाता है और लगभग मेरे ख्याल से अस्सी सौ किलोमीटर तक का हो जाता है। तो अगर वहाँ पे आप बनाएंगे एक्सप्रेस वे तो मिट्टी उठेगी, मिट्टी उठेगी तो निश्चित रूप से उसका बहाव चेंज हो सकता है या कुछ भी चेंज हो सकता है। तो उस बात पर हाई कोर्ट ने ये कहा था कि इस पे पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड या कोई पॉल्यूशन संबंधी संस्था थी उसका क्लियरेंस ले लिया जाए। वो जब क्लियरेंस लेने गए तो जो मुझे जानकारी मिली है वो क्लियरेंस वहाँ से नहीं दिया गया, इसलिए वो प्रोजेक्ट डंप कर दिया मायावती गवर्नमेंट ने। फिर जब हमारी गवर्नमेंट आई तो योगी सरकार ने ये निश्चय किया कि हम ये गंगा एक्सप्रेस वे बनाएंगे, लेकिन इस तरह की विसंगतियाँ ना हों, कोई बहाव में बदलाव हो जाए या और कोई कैजुअलिटी के कोई चीज़ आधार बन जाए, इसलिए हम इसे मिनिमम टेन किलोमीटर्स पे बनाएंगे। और यही इसका जो ईयर मार्किंग हुई, जो मानचित्र पे बनाया गया, उसमें इसी तरीके से बनाया गया कि भाई दस किलोमीटर छोड़ के हम लेंगे।
आप कह रहे हैं कि गंगा एक्सप्रेस वे तो मान लीजिए ठीक है बा, बाजू वाले जिले से निकल रहा है, लेकिन हम कनेक्टिविटी पर ध्यान रखेंगे, कनेक्ट करेंगे, ठीक है। इसके साथ ही दो बातों पर मेरा थोड़ा ध्यान गया, उसमें से जो पहली बात है उस पर बात कर लेता हूँ कि आपने कहा कि गंगा एक्सप्रेस वे निकल गया, एनजीटी की गाइडलाइंस के थ्रू कुछ नहीं हो सका, ठीक है, कनेक्टिविटी की आपने बात कर ली, लेकिन जनता को आप कैसे समझाएं, क्योंकि विपक्ष जो है वो दो बातें कर रहा है। विपक्ष कह रहा है कि ये अगर हमारी सरकार होती, सपा वाले कह रहे हैं कि अगर हमारी सरकार होती तो गंगा एक्सप्रेसवे फ़र्रुख़ाबाद के लोगों को मिलता, तो इसमें वो क्या पेच फांस रहे हैं?
नहीं, वो बरगला रहे हैं, इसका कोई मतलब नहीं है। देखिए ऐसा है, गंगा के नॉर्थ एंड गंगा के साउथ दो एक्सप्रेस वे बन सकते हैं, ठीक है ना। ऐसा नहीं आपका आगरा एक्सप्रेस वे उधर से जा रहा है, गंगा एक्सप्रेस वे इधर से जा रहा है। गंगा एक्सप्रेस वे अगर आप बिल्कुल सटा के निकालेंगे, जो मैं बता रहा हूँ गंगा राम गंगा के बीच में पॉसिबल ही नहीं है।
यहाँ पर। तो ज़ाहिर सी बात है जो इसका ईयर मार्किंग है या जो क्या बोलते हैं उसको रेखांकन है, वो यहाँ से दूर जा रहा है। अब सपा की सरकार होती तो सपा की सरकार में भी जो टेक्निकल लोग बैठे हैं वो कोई ऐसा थोड़ी ना कि आँख पीच करके और
चलिए ठीक है, आप उस बात का खंडन कर रहे हैं। इसके साथ ही सपा के जो राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं अखिलेश यादव, उन्होंने कहा है कि हम साढ़े तीन सौ से ज्यादा सीटें लाने वाले हैं। उस पर आप क्या कहेंगे? क्योंकि अगर साढ़े तीन सौ से ज्यादा सीटें वो ले जाते हैं तो फिर आप कहाँ नजर आएंगे?
अरे ये सब निराधार बातें, कहाँ साढ़े तीन सौ, उनको कैंडिडेट तक तो मिल नहीं रहे यहाँ पे। आप देखो चार पांच लोग सपा के पोस्टर लगाए पर बैठे हैं कि हम मिले, हम जीतेंगे, हम जीतेंगे, हम जीतेंगे, हम हमें टिकट मिल रही, हमें टिकट मिल रही। ये तो आलम है।
सपा से कंपटीशन तो है आपका यहाँ पर।
सब कंपटीशन किससे होगा ये तो वक्त बताएगा। अभी मुझे दिख रहा है बीजेपी के सामने जब कैंडिडेट आप नहीं फील्ड कर पा रहे हो तो हम तुम्हें कंपटीशन किससे माने? कभी किसी का नाम आता है, कभी किसी का नाम आता है। तो यहाँ तो मैं, मैं नहीं समझता सपा किसी स्थिति में है चुनाव लड़ने की।
ठीक है, जैसे आपके जो साथी विधायक हैं यहाँ के, उनकी टिकट को लेकर, दावेदारी को लेकर थोड़ा सा प्रश्न चिन्ह लग सकता है, हालांकि आपके साथ ऐसा कुछ नहीं है। लेकिन जो चुनावी परीक्षा है उसमें आप तो सीधे तौर पर डिसमिस कर रहे हैं कि आपके सामने कोई कॉम्पिटिटर है ही नहीं।
नहीं, कंपटीशन एक अलग चीज़ होती है, लड़ना एक अलग चीज़ है। अभी आप इसको क्या कंपटीशन कहेंगे कि आप आप मुझसे कह रहे हो कि मैं पचास हज़ार से जीता, तो would you term is a competition? It's a clean victory. तो इसीलिए कॉम्पिटिटर होता है, नेक टू नेक कॉम्पिटिशन होता है, जहाँ उन्नीस बीस का मामला होता है।
एक सौ सैंतालीस पर भी आपका फंसा था।
हाँ, एक सौ सैंतालीस पे फंसा था, आप समझ रहे हैं। तो वो एक कॉम्पिटिशन था। पाँच हज़ार दस हज़ार पे भी कॉम्पिटिशन मैं मान सकता हूँ, लेकिन जहाँ बीजेपी पचास पचास पूरे हमारे फ़र्रुख़ाबाद ज़िले में चालीस से पचास हज़ार के बीच में जीते हैं यहाँ पर, तो हम क्या सपा से कॉम्पिटिशन माने? और सपा किस मुंह से ये कह रहे हैं कि हम बीजेपी को कॉम्पिटिशन दे पाएंगे? कुछ तो आपकी जेब में हो तब तो आप कॉम्पिटिशन दोगे, जब कुछ है ही नहीं तब क्या कॉम्पिटिशन देंगे आप?
कि आप सेना की नौकरी में रहे, इसके बाद सेना से आने के बाद आप इधर अब राजनीति में हैं। सेना का एक माइंडसेट अलग होता है, एक राजनेता का जो राजनीति करा उसका माइंडसेट अलग होता है। आप जब मेजर साहब, जब आप मेजर रहे होंगे सेना में, तो एक राष्ट्र लेवल के मुद्दे, डेमोग्राफिक, जियोग्राफिक लैंड, ये सब चीज़ें आपके जहन में रहती होंगी। पाकिस्तान, चाइना, कैसे देश की सेवा करनी है, देश के खिलाफ आतंकवादियों से कैसे लड़ना है। अब राजनीति, राजनीति में मुद्दे क्या है? बिजली, पानी, सड़क, महंगाई, बेरोजगारी। तो आपका जो माइंडसेट है, जो मेन मुद्दा है, जो फोकस है, वो कहाँ रहता है? क्योंकि आप स्थानीय नेता हैं, तो इन पर आप ज़्यादा फोकस करने की कोशिश करते हैं या फिर पाकिस्तान, ये जो चीज़ें चलती हैं, गतिविधियां जो शहरों के बीच में भी चलती हैं, पाकिस्तान के झंडे लगा देना, पाकिस्तान जिंदाबाद कर देना, कुछ लोग कर देते हैं कहीं ना कहीं, तो इन चीज़ों पर आपका जो ध्यान है वो ज़्यादा रहता है?
नहीं, देखिए, एक सैनिक होने के नाते निश्चित रूप से देश के प्रति कमिटमेंट है मेरा, आज भी कमिटमेंट है। और जैसा कहा जाता है कि सैनिक कभी पूर्व नहीं होता, वो ज़िंदगी भर सैनिक ही रहता है। तो जो जज्बा है वो तो है ही, और हम जनरली अवेयर रहते हैं कि देश में क्या हो रहा है, हमारे दूसरे कंट्री से क्या रिलेशंस चल रहे हैं, पाकिस्तान कहाँ कहाँ बदमाशी कर रहा है, अफगानिस्तान में क्या चल रहा है। तो ये तो एक नॉर्मली एक कोई भी समझदार आदमी पढ़ा लिखा होगा उसके लिए जनरली अवेयरनेस की बात है। लेकिन आपका फ़र्ज़ क्या है आज की तारीख में, आपकी ड्यूटी क्या है? मेरी ड्यूटी यहाँ पर है कि लोगों की सेवा करना, अगर बिजली नहीं आ रही तो बिजली आए, पानी का कहीं नहीं तो हैंडपम्प लगवाएं, सड़क टूटी हुई तो सड़क रिपेयर करवाएं। और
मेरा ये सवाल मेजर साहब इसलिए इस कॉन्टेक्स्ट में था कि 370 जैसा मुद्दा है, 35 से हटाया गया, पाकिस्तान के साथ जो सर्जिकल स्ट्राइक हुई, ये मुद्दे स्थानीय लेवल पर भी प्रभाव डालते हैं, वोटर्स क्रिएट करते हैं, तो इसको आप मानते हैं ना?
नहीं, ये कोई वोटर्स क्रिएट करने के लिए नहीं किए गए मुद्दे। वोटर्स की अपनी आस्था है देश के प्रति, इसलिए वोटर उस तरफ का झुका हुआ। और ये बहुत टिपिकल डिसीजन थे, आसान नहीं था। लेकिन भारतवर्ष की जनता को मैं धन्यवाद देना चाहता हूँ कि जितनी शांति के साथ, जितने अमन के साथ उन्होंने इन मुद्दों को लिया है और आज कश्मीर बिल्कुल अमन चैन की राह पर है, तो ये बड़ी बात है।
ठीक है। और मेजर साहब एक और चीज़, आखिरी सवाल रहेगा कि आपके जो योगी आदित्यनाथ जी हैं, जो मुख्यमंत्री हैं सूबे के, वो कह रहे हैं कि 300 प्लस सीटें जाएंगी। आप स्थानीय विधायक हैं, आपको भी चीज़ें समझ में आती होंगी कहाँ पर किसका पलड़ा कितना भारी है, तो आप क्या समझ रहे हैं कि सीटें जो हैं वो दरअसल कितनी ज़्यादा आने वाली हैं इस बार, पिछले से ज़्यादा आने वाली है या 10-20 सीटों का माइनस में रहने वाला है, क्या कुछ रहने वाला है, खुलकर बताइएगा।
देखिए, हमारे मुख्यमंत्री जी हमारे नेता हैं, वो जो कह रहे हैं वो बिल्कुल अक्षरशः सही कह रहे हैं। पूरे uttar pradesh का उन्होंने दौरा किया है, कोरोना काल में भी आप जानते ही हैं सब उन्होंने कितना परिश्रम किया है और उसके बाद भी लगभग हर जनपद में उनका जाना हो रहा है। तो वो uttar pradesh की पल्स समझ रहे हैं, नब्ज समझ रहे हैं। और जहाँ तक मेरा सवाल, मेरा मेरा कहने का सवाल है, मैं समझता हूँ जो वो आशा कर रहे हैं पब्लिक उनको उससे भी ज़्यादा सीटें देने की कोशिश करेगी। जहाँ तक मेरा सवाल है तो मैं आपको, चूँकि मैं सारे प्रदेश का तो मैंने दौरा किया नहीं है, तो मैं अगर आप पूछेंगे तो मैं अपने को लिमिट कर सकता हूँ, अपनी विधानसभा बता सकता हूँ, यहाँ के ज़िलों की चार सीटों के बारे में बता सकता हूँ। लेकिन ओवरऑल जो वातावरण बन रहा है, जो मीडिया के माध्यम से आता है, जो सोशल मीडिया के माध्यम से आता है, जो एक पल्स जनता की समझ में आती है, तो निश्चित रूप से जो आंकड़ा आप बता रहे हो तीन सौ, इससे तो पार जाना ही वाला है। और योगी जी इस, मैं समझता हूँ बिल्कुल ठीक कर रहे हैं।
ठीक है, चलिए बहुत बहुत शुक्रिया हमारे तमाम सवालों का जवाब देने के लिए। तो ये थे हमारे साथ सदर विधानसभा क्षेत्र से विधायक मेजर सुनील दत्त द्विवेदी साहब, जिन्होंने खुलकर और बहुत खूबसूरती के साथ हमारे सवालों के जवाब दिए। हमारी चुनावी यात्रा यूं ही यथावत जारी रहेगी। अगली विधानसभा जाएंगे, वहां के विधायक जी से भी बात करेंगे, साथ ही साथ जनता से भी हम बातचीत करेंगे, खुलकर चर्चा करेंगे और जानेंगे कि दरअसल uttar pradesh का माहौल क्या है और सियासी जो चर्चा है वो इसी तरह जारी रहेगी। बाकी देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों को देखने के लिए आप बने रहिएगा News World India के साथ। धन्यवाद। चार दिन में आप कह रहे हैं कि सड़कें सही हो जाएंगी, ऐसा नहीं लगता कि अब अगर सड़क में आप पैच वर्क कराते हैं, मेंटेनेंस वर्क कराते हैं तो चुनाव नजदीक है इसलिए तोहफा के स्वरूप आप दे रहे हैं। महंगाई की बात करूं, बेरोजगारी की बात करूं, इसको लेकर भी तमाम चर्चा हो रही है कि गैस सिलेंडर आपने बांटे, लेकिन लोग कहते हैं कि गैस सिलेंडर भरवाए कैसे जब आपने हजार रुपये उसका रेट कर दिया रिफिलिंग का, तो कि मैं विधायक बना और मैंने ये काम अपने क्षेत्र के लोगों के लिए किया, वो एक काम बताइए। फ़र्रुख़ाबाद में जब इतना ज़्यादा आलू होता है तो आज तक ऐसा क्यों नहीं है कि यहाँ पर कोई बड़ा उत्पादन केंद्र खोला जाए, फैक्ट्री खोली जाए? अगर साढ़े तीन सौ से ज़्यादा सीटें वो ले जाते हैं तो फिर आप कहाँ नजर आएंगे?
मुझे दिख रहा है बीजेपी के सामने जब कैंडिडेट आप नहीं फील्ड कर पा रहे हो तो हम तुम्हें कंपटीशन किससे माने?